हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. वापस से आ गए हैं हम लोग अपने scanx के पोर्टल पे एंड आज के वीडियो में हम लोग यहाँ पर price and volume screeners को देखेंगे। इसके लिए यहाँ पर हम लोग scanx dot trade पे विजिट करेंगे एंड यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड से एक ऑप्शन मिलता है price and volume screeners का। आप इस पे क्लिक कीजिएगा एंड अभी आपके सामने price और वॉल्यूम के बेसिस पे जो स्क्रीनर्स होते हैं उनकी लिस्ट आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि सबसे पहला है यहाँ पर वन वीक हाई ब्रेकआउट, इसके बाद है वन वीक लो ब्रेकआउट, फिर है फोर वीक हाई ब्रेकआउट, फिर है फोर वीक लो ब्रेकआउट्स, फिर है fifty two week high breakout, फिर है fifty two week low breakout, फिर है lower circuit breaker and then potential high volume and unusually high volume, इसके साथ ही अपर सर्किट ब्रेकर। तो अलग-अलग price और वॉल्यूम की कंडीशन के बेसिस पे आपको यहाँ पर टोटल टेन स्क्रीनर्स देखने को मिल जाते हैं। चलिए अभी हम लोग इनमें से कुछ स्क्रीनर्स को एक्सप्लोर करके देखते हैं और डिटेल्ड में समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पर ओपन करते हैं फिफ्टी टू वीक हाई ब्रेकआउट, जो कि काफी ज्यादा यूज होने वाला स्क्रीनर है। यहाँ पर आप इस स्क्रीनर की शॉर्ट समरी पढ़ सकते हैं। लिखा है breaking past year highest price in the last year, signalling strong bullish trend. तो ये स्क्रीनर क्या करेगा, ये स्क्रीनर आपको ऐसे स्टॉक्स के नाम बता करके देगा जिन्होंने अपना पिछले एक साल का जो हाईएस्ट price है, जिसे fifty two week high price भी कहा जाता है, तो fifty two week high price को जिन्होंने भी ब्रेक किया होगा उन स्टॉक्स का नाम बता करके देगा, जो कि सिग्नल करता है कि उन स्टॉक्स में एक स्ट्रांग बुलिश ट्रेंड मेंटेन है। तो अभी हम लोग इस पे क्लिक करते हैं एंड इसकी एक्चुअल में क्या कंडीशन है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। एक सिंपल कंडीशन यहाँ पर लिखी गई है, high price one day should be greater than high price one year. तो अगर आज के दिन का जो हाई price है वो पिछले एक साल के हाई price से ज्यादा है तो उन स्टॉक्स का नाम आपको इस वाले स्क्रीनर के अंदर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर हमें कई सारे स्टॉक्स के नाम देखने को मिल रहे हैं। चलिए अभी हम लोग इनमें से किसी भी स्टॉक का चार्ट ओपन करके देखते हैं। तो इसके लिए हम लोग किसी भी स्टॉक के नाम पे आएंगे एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बाय एंड सेल का भी ऑप्शन मिलता है। तो आप डायरेक्टली यहाँ से बाय और सेल ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो अपने धन अकाउंट पे। तो अगर आपके पास धन का डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके धन का डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। Then उसके बाद क्या होगा कि आप scanx के प्लेटफॉर्म को पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर पाएंगे। अदरवाइज यहाँ पर आप scanx के प्लेटफॉर्म को थोड़ा लिमिटेड कंडीशंस के साथ ही यूज कर पाते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं आपको ट्रेडिंग व्यू का ऑप्शन मिलता है, तो आप डायरेक्टली इस पर क्लिक कर सकते हैं एंड अभी T V dot Dhan dot co पे आपके स्टॉक का जो चार्ट है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं भारती एयरटेल का चार्ट ओपन हो चुका है एंड यहाँ पर आपको क्लियरली देखने को मिल रहा है कि इसका 52 वीक हाई जो बना था अभी तक का वो था यहाँ पर आप देख सकते हैं 28 जून 2024 को बना था एंड इसका आज के दिन पे इस स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया है। इसके बाद एक और स्टॉक है यहाँ पर इन्फोसिस, उसका भी चार्ट ओपन कर लेते हैं ट्रेडिंग व्यू के पोर्टल पे। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इसका 52 वीक हाई जो बना था वो था यहाँ पर 29 जुलाई को बना था, जिसका ब्रेकआउट आप देख सकते हैं आज के दिन पे देखने को मिला है। एंड आज के दिन पे जो इसकी क्लोजिंग Price है वो one thousand nine hundred thirty nine rupees है। वापस से आते हैं हम लोग अपने scanx के पोर्टल पे। तो अभी हमने ये एक स्क्रीनर देखा 52 वीक हाई ब्रेकआउट। इसके बाद हम लोग यहाँ पर एक और स्क्रीनर देख लेते हैं। For example one week high breakout, इस पर भी हम क्लिक करेंगे एंड इसकी क्या कंडीशन है वो भी आप यहाँ पर से देख सकते हैं। सिमिलर कंडीशन है 52 वीक हाई जैसी, बस यहाँ पर क्या हो रहा है कि आज के दिन का जो हाई Price है वो पिछले एक हफ्ते के हाई Price से ज़्यादा होना चाहिए। यहाँ पर जो स्टॉक्स हैं उनके नाम आपको देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर हम लोग किसी एक स्टॉक का चार्ट ओपन करते हैं, फॉर एग्जाम्पल बजाज फाइनेंस। इसका हम लोग ट्रेडिंग व्यू के पोर्टल पे यहाँ पर चार्ट ओपन कर लेते हैं। एंड अभी हमारा ये चार्ट डेली टाइम फ्रेम पे सेट है। आज के दिन पे जो इसकी क्लोजिंग Price है वो सिक्सटी नाइन हंड्रेड रुपीज़ पे है। एंड पिछले एक हफ्ते का अगर हम लोग यहाँ पर हाई देखें तो वो होगा यहाँ पर I think twenty one अगस्त को, जो कि था यहाँ पर six thousand seven hundred forty rupees पे। एंड आज के दिन का जो हाई है वो इसके कंपैरेटिवली हायर है। तो ये कंडीशन यहाँ पर सेटिस्फाई होती है एंड इसी वजह से हमें इस स्क्रीनर ने बजाज फाइनेंस का नाम बता करके दिया। तो हमें यहाँ पर सभी की लिस्ट देखने को मिल जाती है। तो इन स्क्रीनर से आपको स्टॉक्स के नाम पता लग जाते हैं। Then इसके बाद आप अपनी कंडीशंस और अपने फेवरेबल रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के अकॉर्डिंगली यहाँ पर अपनी ट्रेड ले सकते हो। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।